कुछ फल ऐसे होते हैं, जो फल के रूप में तो स्वादिष्ट लगते ही हैं, लेकिन सूखने के बाद सेहत के लिए और गुनकारी साबित होते हैं। अंजीर के पेड़ की छाल चिक्मी और सफेद रंकी होती है। इसका पेड़ मुख्य रूप से सूखे और धूप वाली जगह पर तेजी से उपता है और जर्बेहद गहरी होती है। साथ ही यह पहारी क्षेत्र में भी आसानी से पनप सकता है। इसके पेड़ की उचाई साथ से दस मीटर तक हो सकती है। ऐसा माना जाता है कि अंजीर के एक पेड़ की उम्र करीब सो वर्ष होती है। हिमाले और शिवालिक एरिया में यह बहुतायत पाई जाते हैं। इरान, भारत और मध्यपूर्व के देशों में रहने वाले इसका सेवन अधिक मात्रा में करते हैं। अंजीर की दुनिया भर में कई प्रजाती पाई जाती है और लगभग साथ सो अलग-अलग नामों से जाना जाता है। हर प्रकार का अपना अलग स्वाद वह मिठास है। अंजीर खाने के लाब लगभग एक जैसे हो सकते हैं। अंजीर के सबसे ज़्यादा प्रचलित प्रकार इस तरह है। बलेक मिशन बाहर से इसका रंग काला या हलका बैंगनी होता है जबकि अंदर से गुलाबी होता है। यह अंजीर न सिर्फ खाने में मीठा होता है बलकि इसमें रस भी होता है। इसे केक या खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। कडोटा यह अंजीर हरे रंग का होता है और इसमें बैंगनी रंग का गूदा होता है यह अंजीर के सभी किस्मों में सबसे कम मीठा होता है इसे कच्चा खाया जा सकता है लेकिन इसे गर्म करके और उपर हलका नमक डाल कर भी खाया जा सकता है कैली मिरना यह बाहर से हरे पीले रंग का होता है इसका आकार अन्य किस्मों के मुकाबले सबसे बढ़ा होता है और इसका स्वाद भी सबसे अलग होता है ब्राउन तुर्की इस अंजीर का बाहरी रंग बैंगनी और गूदा लाल होता है इसका स्वाद हल्का और कम मीठा होता है इसका प्रयोग सलाद का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है Adriatic, इसकी बाहरी परत हल्की हरी और अंदर से गुलाबी होती है इसका रंग हल्का होने के कारण इसे सफेद अंजीर भी कहा जाता है यह सबसे मीठा होती है और इसे फल के तोर पर खाया जा सकता है अंजीर के फायदे अंजीर के सेवन से स्वास्थ्य को ठीक रखा जा सकता है साथ ही अगर कोई बीमारी है तो लक्षनों को कुछ हद तक कम किया जा सकता है यहां हम वैग्यानिक प्रमान के सहित बता रहे हैं कि अंजीर किस प्रकार फायदे मन्ध है 1. पाचन और कब्ज के लिए अंजीर के फायदे अंजीर का सेवन करने से पाचन तंत्र अच्छी तरह काम कर सकता है اور कब्ज की समसिया से बचा जा सकता है 2. हृदय के लिए अंजीर के फायदे कॉरोनरी हृदय रोग एक भातक हृदय रोग है जो मुख्य रक्त वाहिकाओं को अपना शिकार बना कर रक्त प्रवाह को बाधित करता है अंजीर आपके रक्त में ट्राइगलिसराइट के स्तर को कम करने में मदद करती है और आपके हृदय के स्वास्थय में सुधार करता है ट्राइगलिसराइट्स रक्त में मौजूद वसा के कनों को कहते हैं जो हृदय रोगों का एक प्रमुक कारण है सूखे अंजीर में फिनोल, ओमेगा 3 और ओमेगा 6 फैटी एसिट्स पाया जाता है ये फैटी एसिट कोरोनरी हृदे रोग के जोखिम को कम करने में अती सक्षम होते है 3. कम वजन के लिए अंजीर के फायदे अगर कोई वजन कम करने के बारे में सोच रहा है तो अंजीर की मदद ले सकता है अंजीर में फाइबर की मात्रा अधिक होती है और कैलोरी कम होती है साथ ही सूखे अंजीर के फल में फैट बहुत कम होता है इसलिए यह वजन घटाने में सहायक हो सकता है यही कारण है कि अंजीर खाने के लाब में वजन का घटना भी शामिल है 4. कॉलेस्ट्रॉल के लिए अंजीर के फाइदे अंजीर में पैक्टिन नामक एक घुलनशील फाइबर होता है जो कॉलेस्ट्रॉल को नियंतरित करने में बहुत प्रभावी होता है अंजीर में मौजूद फाइबर आपके पाचन तंत्र में अतिरिक कॉलेस्ट्रॉल को साफ करता है और उसे खत्म करने के लिए कॉलेस्ट्रॉल को आतों तक ले जाता है 5. लिवर के लिए अंजीर के फाइदे स्वस्थ लिवर के लिए अंजीर की पत्तियों के पाउडर का सेवन किया जा सकता है इसके अलावा अंजीर की पत्तियों की चाय बनाकर इसके लाब लिए जा सकते है 6. डाइबिटीज के लिए अंजीर के फायदे इसलिए अंजीर खाने के फायदे में डाइबिटीज से बचाव भी शामिल है डाइबिटीज के प्रभाव को कम करने के लिए अंजीर के पत्तों की चाय बना कर सेवन कर सकते है 7. कैंसर से बचाव में अंजीर के फायदे अंजीर को केलशियम, पोटैशियम और मेगनीशियम का अच्छा स्रोत माना जाता है और यह तत्व हड्डियों पर प्रभावी तरीके से काम करते हैं, जिससे हड्डिया मजबूती से बढ़ सकती है 9. रक्चाप के लिए अंजीर के फायदे अगर नियमित रूप से अंजीर का सेवन किया जाए तो रक्चाप को संतुलित रखा जा सकता है अंजीर में पाय जाने वाले फ्लेविनोइट्स, फिनोल और पोटैशियम मिलकर उच्छ रक्चाप की आशनका को कम कर उसे संतुलित बनाए रख सकते है दस, उर्जा का स्रोट दिन भर की भाग दोर के लिए शरीर को उर्जा की जरूरत होती है इस उर्जा को कायम रखने के लिए भूजन के साथ अपनी डायेट में अंजीर को भी शामिल करना बहतर हो सकता है सूखे अंजीर में 249 कैलोरी पाई जाती है जिससे शरीर को पर्याप तूर्जा मिल सकती है 11. अंजीर के अंटियोक्सिडेंट गुन गुनों की खान अंजीर को अंटियोक्सिडेंट का प्रमुक्स रोत माना गया है Antioxidant प्रभाव के कारण ही अंजीर शरीर में free radicals को खत्म कर कई तरह की बीमारियों से बचा सकता है अंजीर का सेवन करने से शरीर में Antioxidant की क्षमता बढ़ जाती है इससे Antioxidant शरीर में oxidative stress के प्रभाव को कम कर सकता है इस प्रकार कह सकते हैं कि अंजीर का यह गुन शरीर के लिए हितकारी हो सकता है 12. अंजीर का उप्योग मूत्र समस्याओं के लिए अंजीर में अधिक मात्रा में पोटेशियम होता है जो मूत्र द्वारा शरीर से बाहर निकलने वाले तत्व को नियंतरित करता है यह केल्शियम के पतन को रोकता है और विशाक्त पदार्थों को शरीर से बाहर निकाल फेकता है 13. यौन शक्ती के लिए अंजीर खाने के फायदे जहां अंजीर के सेवन से तमाम तरह की बीमारियों से बचाव हो सकता है वही यह प्रजननक्षमता और यौन शक्ती को बढ़ा सकता है अंजीर की पत्तियों का अर्ग शुक्रानूओं की गुनवत्ता वा संख्या में व्रिध्धी कर सकता है इसमें पाय जाने वाले एंटियोक्सिडेंट गुन शुक्रानूओं को किसी भी प्रकार की ख्षती से बचा सकते है वही सुखे अंजीर के सेवन से महिलाओं की प्रजननक्षमता भी बहतर हो सकती है 14. प्रतिरोधक्षमता में व्रिध्धी के लिए अंजीर खाने के फायदे अगर हमारी प्रतिरोधक्षमता अच्छी नहीं होगी तो कई बीमारिया हमारे शरीर को घेर लेती है इसलिए एक प्रतिरोधक शम्ता को बहतर करना है, तो उसके लिए अंजीर का सेवन फाइदेमंद हो सकता है अंजीर में Polysaccharide नामक कंपाउंड पाया जाता है, जिसमें Immunomodulator प्रभाव होता है Immunomodulator प्रतिरोधक शम्ता को बहतर करने का काम करता है इसलिए प्रति दिन अंजीर का सेवन करना फायदे मंध हो सकता है पंद्रह अंजीर का सेवन आखों के लिए उम्र के साथ आखों में macular degeneration होना बहुत ही आम बात है और यह आखों की दृष्टी में कमी आने की एक वजह होती है अंजीर में विटामिन A अधिक मात्रा में पाया जाता है इसलिए यह आपकी दृष्टी को बढ़ाने और macular degeneration को रोकने में मदद करता है 16. अंजीर खाने के फायदे गले के दर्द से राहत दिलाए अंजीर ना केवल गले में होने वाले दर्द से राहत दिलाता है अपितु गले की सूजन के उप्चार के लिए भी उप्योगी है अंजीर के पेस्ट को गर्म पानी के साथ घोले और इसे अपने गले पर लगाए यह दर्द को कम करेगा और आपके गले को राहत देगा 17. जुर्यों को रोकने में अंजीर के गुल चेहरे पर असमय पढ़ने वाली जुर्या खूब सूरती पर दाग साबित होती है इससे बचने के लिए अंजीर का प्रयोग किया जा सकता है अंजीर के फल का रस्किन, मेलिनिन और सीबम के स्तर को कम कर सकता है साथ ही यह स्किन को हाइडरेट रख सकता है इसलिए अंजीर को हाइपर पिग्मेंटेशन, कील, मुमहसो और जुर्यों के इलाज के तौर पर इस्तिमाल किया जा सकता है 18. बालों के लिए अंजीर के फायदे अक्सर पोशक तत्वों की कमी के कारण बाल ज़र्णा शुरू हो जाते हैं एक रिसर्च के अनुसार नारियल का तेल और सोयाबीन जैसे प्राकृतिक तत्वों के साथ अंजीर को मिला कर तयार किया गया फॉर्मूला बीटा कैरिटीन के उत्पादन को बढ़ा कर बालों के विकास को प्रेरित कर सकता है अंजीर के नुकसान अधिक मात्रा में अंजीर का सेवन नुकसान भी कर सकता है जो इस प्रकार है अंजीर का सेवन संतुलित मात्रा में करना चाहिए नहीं तो इसमें मौजूद शुगर मोटापे का कारण बन सकती है अंजीर के अधिक्तम सेवन करने से डायरिया हो सकता है समवेदंशील तवचा वाले व्यक्तियों को अंजीर के पत्तों से कभी-कभी जलन और खुजली की समस्या हो सकती है इसमें मौजूद फ्यूरो को मोरिंस नामक तत्वतवचा समस्याओं का कारण बन सकता है किसी-किसी को अंजीर खाने से अलजी भी हो सकती है इसलिए यह खाने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछ ले अब तो आप अंजीर के बारे में अच्छे से जान ही गए होंगे साथ ही आपको यह भी पता चल गया होगा कि इसका उप्योग आपको किन-किन समस्याओं से छुटकारा दिलाने में सहायक साबित हो सकता है उम्मीद करते हैं कि आप भी इस गुनकारी फल को अपने डाइट में जरूर शामिल करेंगे अगर आपको इस वीडियो से कुछ जानकारी मिली तो लाइक, कॉमेंट, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद